सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Tech Majbul में। दोस्तों गाइस, आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है अपना Auto updates को रोक सकते हो। दोस्तों Auto updates आप playstore में स्टॉप कर सकते हो, ठीक है ना। आप जाके वहाँ पे मैनुअली जो है अपडेट कर सकते हो। जिन एप्लीकेशन का आप लोग यूज नहीं करते वो भी ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है। वैसे में गाइस प्रॉब्लम ये होता है कि आपका जो मोबाइल है लैग हो जाता है या कह लीजिए कि वो हैंग करने लगता है। तो इस तरह से गाइस आप जो है अपने रैम को मेंटेनेंस करने के लिए, स्टोरेज को मेंटेनेंस करने के लिए मैनुअली अपडेट कीजिए, ठीक है। जिस एप्लीकेशन का रिक्वायर्ड है आपको ज़रूरत है अपडेट करने की, वहीं पे अपडेट कीजिए। और ये सेटिंग तभी आपको मिलेगा जब आप इस वीडियो को फुल देखोगे। तो विदाउट एनी वेस्ट टाइम चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। बट उससे पहले गाइस अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लेना सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को दबा लेना ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी लोगों के पास पहुंचे। तो बिना समय वेस्ट के चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है अपना playstore को ओपन कर लेना है, ठीक है ना। playstore को खोलोगे ओपन तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा आपका playstore, जहाँ पे आपको यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह से नीचे जाओगे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सेटिंग्स। तो गाइस आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड जैसे ही सेटिंग्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा Auto updates app, ठीक है ना। तो आप इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करोगे तो आपके यहाँ पे तीन ऑप्शन से दिखे जाएंगे Auto updates से रिलेटेड, जहाँ पे आपको ओवर एनी नेटवर्क और ओवर वाईफाई ओनली और डोंट Auto updates app, इन तीनों के बारे में समझाते हैं गाइस विस्तार से। ओवर एनी नेटवर्क का मतलब होता है कि आप जो है अपना डेटा भी यूज कर सकते हो, साथ ही गाइस आप जो है वाईफाई जब लेते हो किसी से तो वो ऑटोमेटिक जो अपडेट्स का सिस्टम रहता है तो ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट हो जाता है एंड आपका अगर डेटा भी चालू रहता है तो अपडेट हो जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है ना। एंड गाइस सेकंड को आपको समझाते हैं कि ओवर वाईफाई ओनली, यानी ये सिर्फ वाईफाई में कनेक्ट करेगा। जैसे किसी भी, किसी का भी आप वाईफाई ले रहे हैं, हॉटस्पॉट ले रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, तभी आप जो है आपका ऑटोमेटिक अपडेट्स होगा, अन्यथा आपका नेट चालू रहेगा फिर भी जो अपडेट्स नहीं होगा, Auto updates, ठीक है। तो ये वाला आप यूज कर सकते हो कभी-कभी, लेकिन आपको हमेशा रखना है डोंट Auto updates, यानी आप वाईफाई लेंगे या आप जो अपना नेट चालू रखेंगे फिर भी जो अपडेट्स नहीं होगा। तो आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे आपको डन कर देना है, ठीक है ना। एंड आप देखोगे दूसरे टाइम पे कि यहाँ पे नोटिफिकेशन पे कोई भी आपको ऑटोमेटिक अपडेट्स देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है ना, जो अपडेट्स होता है ऑटोमेटिक। तो गाइज आप बोलोगे कि मैन्युअली किसे कैसे पता करेंगे कि किस अपडेट्स का मतलब कौन सा एप्लीकेशन जो है मेरा जो मैं यूज़ करता हूँ उस एप्लीकेशन का अपडेट्स आया है कि नहीं। तो गाइज फिर से आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको चले जाना है माई ऐप्स एंड गेम।
ठीक है। जब आपको लगे कि आपका जो है अपडेट्स कुछ आया होगा तो, तो इस तरह से यहाँ पे आ जाना है और यहाँ पे गाइस आपको इसी तरह रखना है अपडेट्स के ऑप्शन पे क्लिक करके एंड यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे देख सकते हो क्रोम बीटा पे अपडेट्स आया है, जहाँ पे क्लिक करोगे तो अपडेट्स हो जाएगा मैनुअली। फेसबुक पे आया है तो यहाँ पे अपडेट करके कर सकते हो। तो गाइस जैसे कि मैं यूज करता हूँ सबसे ज़्यादा <clears throat> क्रोम बीटा, ठीक है ना, इसको मैं सर्च के लिए यूज, यूज करता हूँ, वेबसाइट ओपन करने के लिए यूज करता हूँ। साथ ही गाइस यहाँ से मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, यूट्यूब से अपलोड नहीं करता हूँ, ठीक है, यहाँ से अपडेट करता हूँ वेबसाइट से जाके। एंड गाइस मैं फेसबुक भी चलाता हूँ बहुत, लेकिन यहाँ पे मुझे फेसबुक से रिलेटेड कुछ भी अपडेट्स मुझे नहीं चाहिए। सिर्फ मैं अपडेट जो है मैं अपना फ़ोटो पोस्ट करता हूँ, स्टोरीज वगैरह देखता हूँ, किसी का जो है पोस्ट देखता हूँ, तो इसलिए मैं हमेशा इसको यूज नहीं करता हूँ, इसको अपडेट्स नहीं करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बयालीस एम बी का अपडेट्स है एंड यहाँ पे जो है मेरा मेमोरी फुल हो सकता है। वैसे मेरा मेमोरी फुल नहीं होगा, चौंसठ जी बी का है, लेकिन जितना आपका स्पेस खाली रहेगा उतना ही स्पीड आपका जो है मोबाइल वर्क करता है, ठीक है ना गाइस। ये इसीलिए ये सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारा दिखेगा, जैसे कैलकुलेटर, कैलकुलेटर मेरा अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है एंड मुझे इसमें कोई भी फंक्शन नहीं चाहिए कस्टमाइज वगैरह और थीम्स वगैरह, तो मैं इसे अपडेट्स नहीं करता हूँ क्योंकि ये फालतू का जो है भर जाता है मेरे मोबाइल पे। तो गाइस इसी तरह से जिसका भी अपडेट्स करना चाहते हो, ठीक है ना, ये ओपन लिखा हुआ रहेगा मतलब इसका अपडेट्स नहीं आया है, लेकिन जिसमें अपडेट्स लिखा हुआ रहा है उसे अपडेट कर लीजिए। तो मेरा जो सबसे इम्पोर्टेंट है ये वाला क्रोम बीटा, तो गाइस मैं यहाँ पे अपडेट्स पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे जो है मेरा अपडेट्स ये चालू होने लगता है एंड जितने एम बी यहाँ पे लिखा हुआ रहता है उतना जो है मुझे अपडेट्स मिल जाता है। जैसे यहाँ साठ एम बी का अपडेट्स है तो ये साठ एम बी लेगा और ये गाइस मैनुअली अपडेट्स हो जाता है। तो गाइस यहाँ से आप इसको अपडेट कर सकते हो और अपडेट्स को अगर कट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप क्लिक करके कट कर सकते हो। तो इस तरह से गाइस मैनुअली आप जो अपडेट कीजिए तो आपका जो मोबाइल सुरक्षित रहेगा। बहुत सारा व्यक्ति मुझे कमेंट करते थे कि आपका जो मोबाइल बहुत ही अच्छा स्पीड करता है वर्क और मेरा जो है मोबाइल हैंग करता है। तो गाइस यही रीज़न है। एंड गाइस एंड पॉइंट आप जो मोबाइल को रखोगे तो आप यहाँ पर रिफ्रेश कर लेना है इस तरह से एंड जितना भी आपने यूज किया है इस तरह से इसको हटा देना है, ठीक है ना।
So I hope you guys अगर आप लोग इस तरह से जो सेटिंग कर लेते हो तो आपका जो है मोबाइल हैंग होने से बहुत बचा है और आपका स्टोरेज भी बचेगा। एंड गाइस साथ ही आपका मोबाइल बहुत ही स्पीड काम करता है इस तरह से जो मैनुअली आप अपडेट्स करते हो। सो I hope you guys ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आया। एंड गाइस वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना। एंड गाइस चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही गाइस मिलते हैं फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye and thanks for watching.